Canada PR step one of seven. Canada के पीआर की पहली सीढ़ी है I E L T S IELTS इसका फुल फॉर्म है International English Language Testing System. IELTS को पीआर की दहलीज भी कहा जाता है। ये एक थ्रेशोल्ड है जिसको पास करने के बाद बाकी सब स्टेप्स आसान हो जाते हैं। अब बात करते हैं IELTS के फॉर्मेट की। इसके फोर पार्ट्स होते हैं जिसे एल एस आर डब्ल्यू भी कहते हैं, listening, speaking, reading and writing. और हर लैंग्वेज में ये फोर पार्ट्स बहुत ज़रूरी होते हैं। Maximum score out of ten bands नहीं होता, आउट ऑफ नाइन बैंड्स होता है और गोल्डन स्कोर है एट ट्रिपल सेवन, किसी एक में एट और बाकी सब में मिनिमम सेवन। सबसे आसान है एट बैंड्स लाना लिसनिंग में, और राइटिंग थोड़ा सा मुश्किल है क्योंकि कुछ लोगों की राइटिंग होती है ईसा लिखे मूसा पढ़े वाली, तो राइटिंग में बहुत से लोगों को कम स्कोर आ सकता है। आपको लिखना है IELTS जनरल, एकेडमिक होता है स्टूडेंट वीज़ा के लिए। पहले ये एग्ज़ाम दो ऑर्गेनाइजेशंस कंडक्ट करती थी, ब्रिटिश काउंसिल और आईडीपी। ब्रिटिश काउंसिल ने किसी वजह से अपना पूरा बिजनेस आईडीपी को बेच दिया। अब सिर्फ एक ही ऑप्शन रह गया है आईडीपी। IELTS में अच्छा स्कोर लाने की सबसे पहली शर्त है आपकी बेसिक इंग्लिश अच्छी होनी चाहिए। अगर आपके इंग्लिश के मार्क्स टेंथ क्लास में सिक्सटी परसेंट से ज़्यादा थे तो अच्छे स्कोर की उम्मीद की जा सकती है। दूसरी बात है, प्ले स्टोर पर या ऐप स्टोर पर IELTS के प्रैक्टिस ऐप्स मिलते हैं, उन्हें डाउनलोड करें और मॉक टेस्ट दें। अगर आप 40 आउट ऑफ 40 लाते हैं तो नाइन बैंड्स और 38 आउट ऑफ 40 लाते हैं तो एट बैंड्स, इस तरह से स्कोरिंग होती है। तीसरी बात यह है, जो बंदे बार बार IELTS लिखने के बाद पाँच या छः बैंड से ज़्यादा स्कोर नहीं कर पाते हैं तो दो बातें हो सकती है, या तो उनकी बेसिक इंग्लिश ठीक नहीं है या फिर वो कॉन्फिडेंट नहीं होते एग्ज़ाम हॉल में। अगर कॉन्फिडेंस का मामला है तो कुछ हो सकता है, मगर अगर बेसिक्स में गड़बड़ है तो स्टूडेंट वीज़ा ही बेस्ट है। यहाँ पर मैं आपको एक रियल लाइफ स्टोरी सुनाना चाहता हूँ। एक मेरी फ्रेंड थी, उसने सत्रह बार सेवनटीन टाइम्स IELTS लिखा। आज के हिसाब से दस बारह हज़ार रुपये ऑन एन एवरेज हर अटेम्प्ट पर अगर आप मान के चलो तो दो लाख रुपए उसने सिर्फ IELTS पर खर्च दिए, लेकिन उसका स्कोर 5.5 से 6 के बीच ही आता था, क्योंकि मेरा मानना ये था कि उसके बेसिक्स में कुछ गड़बड़ थी और बंदी एग्ज़ाम देने से पहले बहुत डर जाती थी। आखिर में थक हार कर उसे यूके स्टूडेंट वीज़ा पर जाना पड़ा। अब बात करते हैं IELTS के इंस्टीट्यूट्स की। ज़्यादातर इंस्टीट्यूट्स जो स्टूडेंट्स से हज़ारों रुपए चार्ज करते हैं ये बोल के कि स्कोर पाँच से अचानक आठ हो जाएगा, ये too good to be true वाली बात है। 0.5 या वन बैंड का फ़र्क आ सकता है ट्रेनिंग के बाद, इससे ज़्यादा नहीं। यही बात स्पोकन इंग्लिश के बिज़नेस की भी है।
ये जो इंस्टीट्यूट्स बोलते हैं स्पोकन इंग्लिश के कि रातों रात आपको इंग्लिश आ जाएगी और आप अंग्रेज़ की तरह फ्लुएंटली बोलने लगोगे, ये सब पैसे कमाने के धंधे हैं। क्योंकि जो बंदे इंग्लिश मीडियम से पढ़े हैं, जिनकी बेसिक इंग्लिश बहुत अच्छी है, उनको भी दस दस साल लग जाते हैं नेटिव अमेरिकन्स या नेटिव ब्रिटिशर्स की कॉपी करने के लिए। फिर भी वो कभी कभी गलती कर जाते हैं क्योंकि इंग्लिश हमारी मदर टंग नहीं है। अगर कोई अंग्रेज़ आके हिंदी बोले तो उसको कितनी डिफ़िकल्टी होगी। सेम यहाँ पर अप्लाइड है कि हम घर में हिंदी बोलते हैं ज़्यादातर या उर्दू बोलते हैं और हम सोचते हैं हमारी नेटिव लैंग्वेज में ज़्यादातर तो हमको इंग्लिश लैंग्वेज इतनी जल्दी, इतनी आसानी से फ्लुएंटली नहीं आएगी। ये ऐसी मिसाल है 120 किलो की औरत का वज़न 60 किलो कर देंगे 15 दिन में। अरे जो 10 साल में खा खा के मोटी हुई है, वो 15 दिन में कैसे पतली हो जाएगी? ये कमाने के धंधे हैं और अगर हो भी तो अननेचुरल है। एक लड़का मेरी पहचान में था, वो बहुत मोटा था, लोग उसे चिढ़ाते थे, अचानक से वो बहुत दुबला हो गया। मैंने पूछा कैसे? उसने कहा कुछ थेरेपीज़ के ज़रिए, लेकिन उसके डॉक्टर ने उसको डांटा कि एक साल में आठ किलो से ज़्यादा वज़न कम नहीं करना चाहिए, ये बहुत ख़तरनाक होता है बॉडी के लिए। अब हम आते हैं IELTS के मुद्दे पर। तो रातों रात स्कोर चेंज नहीं हो सकता। जैसे सूरज उगता है छः घंटे में तो डूबने भी छः घंटे लगते हैं। देसी मुर्गी का बच्चा भी 21 दिन लेता है अंडे से बाहर निकलने के लिए। तो नेचुरल लॉ है कि IELTS में भी स्कोर बदलेगा, मगर सालों साल की मेहनत से चंद हफ्ते चंद महीनों में ये नहीं होगा। अब आप पूछेंगे कि IELTS है ही क्यों? ये इसीलिए कि इंग्लिश कंट्रीज़ में जब आप जाएंगे तो वहाँ की पॉपुलेशन से मिंगल हो सकेंगे, कम्युनिकेट कर सकेंगे, वरना वो बोलेंगे अब्बा डब्बा जब्बा, आप बोलेंगे ऊलाला ऊलाला। IELTS आपकी इंग्लिश लैंग्वेज की क्वालिटी का टेस्ट है। अब करते हैं ख़र्चे की बात। इसकी फ़ीस थोड़े थोड़े दिन में बढ़ती रहती है। आपको आईडीपी के वेबसाइट पर जाकर चेक करना होगा कि करंट फ़ीस क्या है। अभी फरवरी 2022 के हिसाब से चौदह हज़ार सात सौ रुपये प्लस चाय पानी और पेट्रोल का मिला के पंद्रह हज़ार मान के चलो। कम से कम पंद्रह दिन प्रिपरेशन टाइम रखिए। दूसरा कोई स्टेप मत लीजिए जब तक आपका IELTS का रिज़ल्ट ना आए। ये भी एक तजुर्बे की बात है और एक रियल लाइफ स्टोरी है। हमारे रिलेटिव्स में किसी की प्रॉपर्टी बेच के शादी करना था। प्रॉपर्टी का टोकन अमाउंट आ गया, लड़की पसंद आ गई, इंगेजमेंट हो गई। बाद में प्रॉपर्टी ख़रीदने वाले ने इनकार कर दिया। तो लड़की वालों ने रिश्ता तोड़ दिया क्योंकि पैसे का इंतज़ाम नहीं हो सका। तो जब तक पहला स्टेप पक्का ना हो, दूसरा स्टेप कभी नहीं लेना चाहिए, ख़ास तौर पर जब पैसे का मामला हो। इसीलिए स्टेप बाय स्टेप, कछुए की चाल, खरगोश की नहीं। हमारे पास एक कहावत मशहूर है, जल्दी का काम शैतान का। और मैंने खुद एक कहावत बनाई है, जितना करेंगे जल्दी, उतनी लगेगी हल्दी। तो जल्दबाजी में जो काम करते हैं वो ठीक नहीं होता। और हमेशा इंसान को मियाना रवि, मिडिल वे, बीच का रास्ता अपनाना चाहिए। क्योंकि आप गौर करते हैं, कोई चीज़ पकाने जाओ, अगर बहुत तेज़ आंच पे पकाओगे तो जल जाएगी और बहुत धीमे पे पकाओगे तो पकेगी नहीं, बहुत टाइम लगेगा। गाड़ी बहुत तेज़ चलाओगे तो एक्सीडेंट हो सकता है, आगे वाले का भी नुकसान, अपना भी नुकसान। घर पहुंचने के बजाय हॉस्पिटल पहुंच जाओगे और बहुत स्लो चलाओगे तो टाइम पे जगह पे पहुंचोगे नहीं। तो बीच का रास्ता, मिडिल वे, मॉडरेशन हर चीज़ में बेहतर है। और मेरे वालिद साहब बचपन से हमेशा कहा करते थे कि कभी भी किसी चीज़ में इंसान को इंतहा नहीं करनी चाहिए, बल्कि मियाना रवि से काम करना चाहिए। घर बैठ के बिल्कुल नहीं कमाओगे तो क़ारून का ख़जाना भी ख़त्म हो जाएगा। और पैसे के पीछे भागोगे, सुबह शाम पैसा पैसा पैसा, वर्क लाइफ बैलेंस नहीं रखोगे, बराबर खाओगे नहीं, पियोगे नहीं, सोओगे नहीं, तो हेल्थ इफ़ेक्ट हो जाएगी, सेहत ख़राब हो जाएगी। तो हमेशा बैलेंस ज़रूरी है। मैंने आज से पंद्रह साल पहले एक आदमी को देखा, तकरीबन वो साठ पैंसठ साल की उम्र के थे और अपने आप में चौरस्ते पे ठहर के एक पेपर पेन लेके कुछ ना कुछ हिसाब करते रहते थे। तो मैंने एक बार एक लड़के से पूछा, ये चाचा इस तरह क्यों करते हैं, इनको क्या प्रॉब्लम है? तो उस लड़के ने कहा, पैसे के पीछे पागल हो गया भाई ये। ज़िंदगी में ज़्यादा हिसाब डाले तो ऐसी होता, इनके क्लच प्लेट घसे गए बुलाओ। मुझे उस आदमी पर तरस भी आया। ये एक प्राइम एग्जाम्पल है आउट ऑफ बैलेंस लाइफ का। इसीलिए इंग्लिश में एक कहावत है, too much is too bad. चलिए फिर से हम वापस आते हैं अपने IELTS के अहम मुद्दे पर। तो अगर आपको इंग्लिश इम्प्रूव करनी है तो मैं आपको कुछ टिप्स देता हूँ। जब मैं मेरे पोस्ट ग्रेजुएशन में था तो मेरे प्रोफेसर ने, जो हार्वर्ड से पढ़े हुए थे, उन्होंने मुझे ये टिप्स दिए थे how to improve your English language. ये सालों साल की मेहनत से होगा, चंद दिन में चमत्कार नहीं होगा, मैं आपको पहले ही बता देता हूँ। तो एक चीज़ है, किसी भी लैंग्वेज को अगर सीखना है, सबसे इम्पॉर्टेंट है लिसनिंग।
ये एक अमेरिकन रिसर्च है और ये एक लॉजिकल बात है। जो बच्चे बचपन से बहरे होते हैं, डेफ होते हैं, वो बाद में जाकर गूँगे हो जाते हैं, क्योंकि कोई चीज़ आप सुनोगे नहीं तो रिपीट कैसे करोगे। एक ये हमारा ब्रेन रिकॉर्डर की तरह है जो हर चीज़ रिकॉर्ड करता है, वर्ड्स रिकॉर्ड करता है, अल्फाज रिकॉर्ड करता है और उसको प्ले करता है अपनी ज़ुबान के ज़रिए। तो लिसनिंग सबसे इम्पॉर्टेंट है किसी लैंग्वेज को सीखने के लिए। अब कोई गांव में जाकर रह जाए तो ऑटोमेटिकली वो वहाँ की लैंग्वेज सीख लेगा कुछ महीनों में, कुछ सालों में। ये कैसे पॉसिबल है? क्योंकि वो उस माहौल में रहेगा तो वो लैंग्वेज कैच करेगा। तो इसी तरह लिसनिंग बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। इसका सबसे बेहतरीन आइडिया है जो मैंने ख़ुद फॉलो किया अपनी लैंग्वेज इम्प्रूव करने के लिए। youtube मिनिमाइज़र नाम का एक ऐप है जो एंड्रॉयड फ़ोन के यूज़र्स हैं उनके लिए मैं कह रहा हूँ। तो ये ऐप डाउनलोड कीजिए और कहीं भी आप जा रहे हो, कहीं ट्रैवल कर रहे हो, आजकल तो हर किसी के पास स्मार्टफोन है, इंटरनेट डेटा भी अवेलेबल है, पहले की तरह ज़माना नहीं है कि डाउनलोड करो, सेव करो, फिर उसको सुनो। तो जहाँ पे भी आप जा रहे हो, एक हेडफोन लगाओ कान में और ये इंग्लिश डॉक्यूमेंट्रीज़ को सुनो, आपका टाइम इस्तेमाल में आएगा और आप कुछ सीखोगे। मैं ट्रैवलिंग में हमेशा ये करता था, मेरी कंपनी मेरे घर से 20 किलोमीटर दूर थी, तो मैंने तीन साल लगातार इंग्लिश लैंग्वेज सुनी, डॉक्यूमेंट्री सुनी और उसका असर ये हुआ कि जब मैंने IELTS लिखा तो पहले अटेम्प्ट में लिसनिंग में नाइन आउट ऑफ नाइन आए। दूसरा इम्पॉर्टेंट हिस्सा है इंग्लिश लैंग्वेज का स्पीकिंग। तो अब स्पीकिंग को कैसे इम्प्रूव करना है, ये तो आपको कोई आपके एक फ्रेंड को आपको पकड़ना होगा जो इंग्लिश में माहिर है, उससे आपको लगातार कॉन्वर्जेशन करना होगा। जब भी आप फ्री हैं, वो फ्री हैं, कॉल मिलाएं और इंग्लिश में टॉकिंग करें, इंग्लिश में बात करें, क्योंकि कुछ भी हासिल करने के लिए जुनून होना ज़रूरी है। तो मैंने भी अपनी इंग्लिश इसी तरह इम्प्रूव की। मेरे कई फ्रेंड्स हैं जिनका मैं शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने अपना टाइम दिया, हम दोनों ने एक दूसरे को इम्प्रूव किया और अगर कहीं कोई मिस्टेक होती तो हम एक दूसरे को करेक्ट करते थे। तो इससे आपकी इंग्लिश इम्प्रूव होगी। और मैंने अपने में ये इम्प्रूवमेंट देखा कि आज मैं अमेरिकन कस्टमर केयर के लिए अगर काम करता हूँ और जब भी मैं उन कस्टमर्स से बात करता हूँ तो वो कहते हैं कि आप कहाँ पे बेस्ड हो, कैलिफोर्निया, टेक्सास या न्यूयॉर्क। तो इतना ज़्यादा इफ़ेक्ट होता है स्पीकिंग की प्रैक्टिस करने से। एक बार मुझसे एक अमेरिकन कस्टमर ने कहा, you sound like next door but I know that you are sitting on the other side of the planet.
अब बात करते हैं रीडिंग की। तो रीडिंग किस तरह इम्प्रूव करना चाहिए? ये एक आसान तरीक़ा है। रोज़ न्यूज़पेपर डाउनलोड कीजिए, for example Times of India. तो आप जब रीडिंग करेंगे, अलग अलग न्यूज़ आर्टिकल्स पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि सेंटेंसेस किस तरह स्ट्रक्चर्ड है, ग्रामर किस तरह है और सिंटैक्स किस तरह है। तो यह आपको बहुत हेल्प करेगा रीडिंग में। और एक तरीक़ा है, आप विकीपीडिया पर जाएं और कोई भी टॉपिक, कोई भी सब्जेक्ट के बारे में अगर आपको डाउट हो तो वो सर्च करें और उसके बारे में रीड करें। इससे दो फ़ायदे होंगे, एक तो आपकी रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन स्किल्स इम्प्रूव होगी, दूसरा आपकी नॉलेज में भी इजाफ़ा होगा, आपकी नॉलेज बढ़ेगी। अब बात करते हैं राइटिंग की। राइटिंग इम्प्रूव करने का तरीक़ा ये है कि आप कोई भी टॉपिक के बारे में सोचें और उसके बारे में एक से दो पेज रोज़ लिखें। इससे आपकी थिंकिंग एबिलिटी भी बढ़ेगी और राइटिंग स्किल्स भी इम्प्रूव होगी। और अगर आपकी राइटिंग साफ़ नहीं है, क्लियर नहीं है, अच्छे से नहीं लिखते हो, तो सबसे बेस्ट आइडिया है छोटे क्लासेस के बच्चों की जो कर्सिव राइटिंग की बुक होती है वो लेकर एक बार प्रैक्टिस करें, आपकी राइटिंग में काफ़ी सुधार आएगा। तो ये थे सारे टिप्स IELTS के बारे में, जो कनाडा के पीआर की पहली सीढ़ी है। तो इंतज़ार किस बात का, अगर आप कॉन्फिडेंट है कि ये स्कोर ला सकते हैं एट ट्रिपल सेवन और overall band score seven point five, तो फिर एग्ज़ाम बुक कराइए और प्रिपरेशन करना शुरू कीजिए। All the best for your IELTS exam. अब हम अपने अगले वीडियो में कनाडा के पीआर के सेकेंड स्टेप के बारे में बात करेंगे। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें, स्टे सेफ, स्टे हैप्पी, दुआ में याद रखना। खुदा हाफिज़।